Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज। प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती। सो, आज हम क्या करने वाले हैं भाई, हम करेंगे NCERT solutions, जो कि ज़रूरी होता है। ज़्यादा बताने की तो मुझे ज़रूरत है ही नहीं, आपको बहुत अच्छे से पता है इसकी इंपॉर्टेंस। एग्ज़ाम देना है ना आपने, सो, आपको क्या करना है, जब इसकी इतनी इंपॉर्टेंस है तो अपने क्लासमेट्स को शेयर कर दीजिए ये लिंक कि आ जाइए भाई, वीडियो को शेयर जो है शेयर भी करो और ज्वाइन भी करो, ताकि पता चले भाई हम सॉल्यूशन कर रहे हैं, चैप्टर कंप्लीट हो चुका है हमारा, जो Mughals के बारे में हम इतना पढ़ रहे थे, इतना जान रहे थे। और मेरी गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए फटाफट से लाइक का बटन दबा दो। फिर करते हैं शुरुआत। कर दिया लाइक, शेयर भी कर दिया, कर लूँ मैं भरोसा? चल भरोसा तो करना बनता ही है ना। स्टार्ट करते हैं। आप लोग भी मुझ पर भरोसा करते हैं तो मैं भी करूँगी। देखो सबसे अच्छा fun loving match the column आ गया है। कॉलम ए है, कॉलम बी है। कॉलम ए में मनसब, मंगोल, सिसोदिया, राजपूत, राठौर राजपूत, नूरजहां, इनको मैच करना है इस कॉलम बी से। किसका रिलेशन किससे, मतलब मनसब का रिलेशन कहीं मारवाड़, उज़्बेक, मेवाड़, रैंक, जहांगीर से तो नहीं, तो ये आपको मैच करके बताना है। आपके पास ट्वेंटी सेकेंड्स है, मैं जब तक वेट करती हूँ, क्योंकि ट्राई करिए भाई, कोशिश करनी चाहिए, ऐसा नहीं कि बिल्कुल थाली में परोस के खाना दिया है, ठीक है। कभी खुद भी खाना बनाना सीखिए तो अच्छे से सीखिए, जल्दी भी सीखेंगे, ठीक है। मैं तो बताऊंगी, बट एटलीस्ट ट्राई करिए, गलत सही डजेंट मैटर, जस्ट ट्राई, ओके। मैं वेट करती हूँ जल्दी जल्दी से। क्या होगा आपका आंसर? देखो भाई, मनसब का रिलेशन किससे है, जहांगीर का किससे है, नूर जहां का किससे है, भाई मेवाड़ का रिलेशन कौन से किससे है, उज़्बेक का किससे है, ये आपको बताता है। कर लिया आंसर टिक? देखिए, चलो देखो ये आपके आंसर्स हैं, चेक कर लो किसके सही है किसके गलत है। मैं तो यहाँ करवाऊंगी ही। देखो मनसब, क्योंकि हमें एक्सप्लेन करना है। मनसब, मनसब हम मनसब मनसबदार पढ़ रहे थे, ठीक है, पढ़ रहे थे ना, जैसे इक्ता और मुक्ति पढ़ा था हमने, इक्तेदार जो इक्ता को संभालते हैं, इक्तेदार, ऐसे ही हमने देखा था कि जो मनसब को संभाल, मतलब जो जागीर को संभाल रहे हैं मनसबदार, ये हमने पढ़े थे, याद करो पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे। तो मनसबदार, मनसबदार हमने क्या कहा था, मनसबदार में जो टर्म मनसब आता है, दैट मीन्स जो रैंक, जो पोजीशन को होल्ड करता है। तो मनसब का रिलेशन किससे हो गया? मनसब का रिलेशन हो गया यहाँ पे रैंक कहाँ है, इससे। ये हमने देखा था। मंगोल, मंगोल का रिलेशन जब हम पढ़ रहे थे कि भाई जो Mughals थे उनके जो दो पावरफुल एंसेस्टर जिन, जिनका खून उनमें दौड़ रहा था, है ना, किसका, एक हमने देखा था मंगोल साइड से, दूसरा हमने देखा था तैमूर, तिमुरिद साइड से। बट मंगोल को पसंद नहीं करते थे, क्यों? उज़्बेक वगैरह के कारण भी, इसके कारण भी, ठीक है। और जिस तरीके से इन लोगों ने इतना ज़्यादा खतरनाक तरीके से भाई मार काट मचाई थी मंगोल्स ने, तो ये भी पसंद नहीं करते थे, इसीलिए खुद को मंगोल का एंसेस्टर कहलाना है कि भाई उनका रगों में खून दौड़ रहा है, ये पसंद नहीं था। तो मंगोल का रिलेशन किससे है? उज़्बेक से। नाउ सिसोदिया राजपूत, सिसोदिया राजपूत भाई मारवाड़ से होगा रिलेशन या मेवाड़ से होगा? तो हमको दिखा, हमने सिसोदिया राजपूत के बारे में पढ़ रहे थे कि क्या कि, अ, मतलब अगेंस्ट थे, ज़्यादा एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे ना, इस तरीके से हम देख रहे थे ना कि तुरंत एकदम से मान नहीं रहे थे, है ना। तो सिसोदिया राजपूत का भाई रिलेशन किससे? मेवाड़ से। याद करो हम देख रहे थे कि इतनी आसानी से मुगल के अंडर आने में आने को ये तैयार नहीं थे, ये हमने देखा था। नाउ राठौर राजपूत, हम जब देख रहे थे कि कैसे जो राज, राजपूत से अपनी डॉटर्स के जो शादी है, मैरिज है, जो मुगल से करवा देते थे ताकि भाई रिलेशन बढ़िया रहे और अच्छी खासी पोजीशन में भी लोग सेट हो पाए, तो किससे था? राठौर राजपूत का हमने देखा था मारवाड़ से था, ठीक है। फिर नूरजहाँ, नूरजहाँ का इन्फ्लुएंस हमने जहांगीर के कोर्ट में देखा था, तो नूरजहाँ का आंसर क्या हो जाएगा? जहांगीर हो जाएगा। तो ये रहे आपके मैच द कॉलम, यह आंसर आ गया। दैट मीन्स ये नहीं कि एक्सप्लेन नहीं किया जाएगा, याद कराया जाएगा ना कि कहाँ कहाँ क्या पढ़ा था। तो मनसब का क्या है? मनसब का है रैंक, मंगोल का उज़्बेक, सिसोदिया राजपूत का हम देख रहे हैं मेवाड़, राठौर राजपूत का मारवाड़ और नूरजहां का हमने क्या देखा? जहांगीर। आया समझ में? आगे बढ़े, चलो फिल इन द ब्लैंक्स है, फिल इन द ब्लैंक्स है। The five Deccan sultanates were Berar, Khandesh, Ahmednagar, dash and dash. If Zat determine a mansabdar's rank and salary, Sawar indicated is his, ये आपको बताना है। Abul Fazl, Akbar's friend and counselor, helped him frame the idea of dash so that he could govern a society composed of many religions, cultures and caste. जल्दी जल्दी से बताइए इसके क्या आंसर होंगे, फिर हम आंसर को डिकोड करेंगे, ठीक है। चलो क्या होगा आंसर, चलो देखते हैं। फाइव डेकन जो सुल्तान, सुल्तान से जो सल्तनत थी, कौन सी कौन सी थी? बेरार, खानदेश, अहमदनगर, बीजापुर और गोलकोंडा, ठीक है। सेकंड है, if Zat determine a mansabdar's rank and salary, Sawar indicate indicated his number of horses maintain. सवार का क्या इंडिकेट करता था, यानी कितने जो, अ, हॉर्सेज है मेंटेन करने, कैवलरी मैन भी रखे हुए थे ना उसके लिए। देन अबुल फजल, अकबर ने कहा था ना अबुल फजल को कि भाई आप लिखिए मेरे बारे में, तो क्या कहा था, आइडिया ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, जब उन्होंने लिखा था फ्रेम करें आइडिया ऑफ किसका, एडमिनिस्ट्रेशन का, so that he could govern a society composed of many religions, culture and caste. ठीक है, आया समझ में? अबुल फजल कौन थे? जिन्होंने आईने अकबरी और अकबरनामा लिखा था। ठीक है, आगे बढ़े, ये हमारे आंसर थे। चलो, What were the central provinces under the control of the Mughals? कौन सी जो सेंट्रल प्रोविंसेस थी मेन जो Mughals के कंट्रोल में थी, कौन सी कौन सी थी देखते हैं। दिल्ली, आगरा, लाहौर, पानीपत, मथुरा, अंबर, अजमेर, फतेहपुर सीकरी, चित्तौड़, रणथंभौर एंड इलाहाबाद। ये क्या थी मेन जो सेंट्रल प्रोविंसेस थी, किसके अंडर थी? Mughals के अंदर। दिल्ली, आगरा, लाहौर, पानीपत, मथुरा, अंबर, अजमेर, फतेहपुर सीकरी, चित्तौड़, रणथंभौर और इलाहाबाद। ठीक है, देख लिया आंसर, आगे बढ़े। चलो, What was the relation between the mansabdar and the jagir? भाई क्या रिलेशन था किसके बीच में, मनसबदार और जागीर के बीच में क्या रिलेशन था बिटवीन मनसबदार और जागीर? याद करो मनसबदार के बारे में हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था। ठीक है, ऐसे इंडिविजुअल्स जो कोई रैंक होल्ड करते हैं, ठीक है, और जागीर और जागीरदार, जागीर जिसको संभालते हैं जागीरदार, देखते हैं। Mansabdars were the patrons who joined Mughal services. They received their salaries as revenue assignments. This was called Jagir. Mansabdars did not actually reside in or administer their Jagir. जो मनसबदार थे वो क्या थे भाई, हमने बोला था जो मुगल के अंडर सर्विस करते थे, जॉब करते थे बेसिकली, तो वो मनसबदार थे। उनको सैलरी कैसे मिलती थी? जो रेवेन्यू असाइन असाइनमेंट से मिलती थी। कैसे, किसके थ्रू? जागीर के थ्रू। किसके थ्रू भाई? जागीर के थ्रू जो रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा है उसके थ्रू इनको सैलरी मिलती थी। किसको? मनसबदार को। Mansabdars did not actually reside in or administer their jagir. But हमने ये भी देखा था जो मनसबदार थे तो एक्चुअली में वो रिसाइड नहीं करते थे, एक्चुअली में वो अपने जो उनको एरिया दिया हुआ है वहाँ पे रहते हुए नहीं दिखते थे, वो दूसरी जगह भाई काम करते थे, सर्व करते हुए दिखते थे, काम करते हुए other part of the country में दिखते थे। ठीक है, उनके बदले उनके सर्वेंट जो कलेक्ट वगैरह करते थे रेवेन्यू, ये हमने चैप्टर में ड्यूरिंग आवर चैप्टर भाई देखा था। They only had rights to the revenue of their assignment. उनके पास क्या था भाई, मतलब जो रेवेन्यू है उनके असाइन का, उनका उतना राइट था। The revenue collected from them by their servants while the mansabdars themselves served in some other part of the country. जैसे कि मैंने बताया कि खुद तो वो वहाँ नहीं रहते थे, एट मतलब फिजिकली प्रेजेंट रहते थे, उनके बदले जो उनके सर्वेंट थे वो रेवेन्यू कलेक्ट करने का काम करते थे। और ये क्या करते थे जो मनसबदार्स होते थे खुद, while the mansabdar themselves served in some other part of the country, ये other part of the country में रहते थे, है ना, मतलब और दूसरी जगह काम करते रहते थे, और यहाँ पे इनके एरिया में जैसे जो उनके सर्वेंट है वो रेवेन्यू वगैरह कलेक्ट करने का काम करते थे। आया समझ में? आगे बढ़े, चलो।
Question number five, what was the role of the zamindar in Mughal administration? जमींदार का क्या रोल था मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम पे? किसका रोल पूछा है हमसे? जमींदार का रोल पूछा है। देखते हैं। Zamindars were powerful local chieftains appointed by the Mughal rulers. Great influence and power were enjoyed by these zamindars. They collect taxes from the peasant and gave, gave them to the Mughal emperor. Thus they played a role of intermediaries. ये किसका रोल प्ले करते थे? एज अ इंटरमीडियरीज, ठीक है, एज एन इंटरमीडियरीज। हमने देखा था ना कि बड़े पावरफुल भी थे ये, बड़े पावरफुल भी थे, मतलब लगता है तो अगेंस्ट रिबेल भी कर देते थे, रिवोल्ट भी कर देते थे, है ना, मतलब काफ़ी ज़्यादा वेल्दी और अच्छे रिसोर्सफुल थे। तो ये जो ज़मींदार थे वो एक्स्ट्रीम बहुत ही अच्छे पावरफुल थे और लोकल चीफ्टन, ठीक है, जिनको मतलब जो लोकल जो चीफ होंगे एरिया के जो आ, सरदार होंगे उनको Mughals ने क्या कर रखा था, अपॉइंट कर रखा था। क्या काम था कि भाई जो आप किसानों से क्या करिए, रेंट लीजिए और हमें रेवेन्यू के फॉर्म में क्या करिए, पे करिए। इसीलिए इनको क्या कहा जाता था, इंटरमीडियरीज, मतलब बीच के लोग। जैसे रेंट कलेक्ट करा पीजेंट से और रेवेन्यू किसे दिया, Mughals को, ठीक है। तो क्या थे, अपॉइंटेड कर रखा था इनको, किसने अपॉइंट करा था, मुगल रूलर्स ने। ग्रेट इन्फ्लुएंस था इनकी पावर का, भाई अच्छा खासा इनकी पावर पावर थी, अथॉरिटी थी, ठीक है। They collected taxes from the peasant, peasant से टैक्स लेते थे और किसको दे देते थे, मुगल एम्परर को, इसीलिए इनको इंटरमीडियरीज भी कहा जाता था। आया समझ में? कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं? अच्छा ये बताइए, अभी तक आप लोगों ने लाइक किया कि नहीं किया? अभी तक आप लोगों ने लाइक किया कि नहीं किया? फटाफट से क्या कर दीजिए, फटाफट से लाइक कर दीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। How were the debates with religious scholars important in the formation of Akbar's ideas on governance? कैसे जो डिबेट्स चलती थी, how were the debates with religious scholars, जो रिलीजियस स्कॉलर्स के साथ डिबेट चलती थी किसकी, अकबर के आइडियाज़ की, कि कैसे वो गवर्नेंस करता था, देखते हैं। Akbar interacted with people of different faiths that made him realize that religious scholars who emphasized ritual and dogma were often bigots. Their teachings created divisions and disharmony amongst his subjects. This finally led Akbar to the idea of Sulh-i-Kul or universal peace. He inferred, he inferred that the idea of tolerance was of utmost importance because it did not discriminate between people of different religions in this realm. भाई जो अकबर थे वो फेमस ही इसलिए थे, वो क्या करते थे, सबके साथ बड़ी अच्छे से रहते थे, सारे धर्म वालों से बात करते थे, मिलते थे। उन्हें ऐसा लगता था सबको रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए, इक्वल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। ये जो लोग हैं जो भाई इस तरीके का फैलाते हैं कि नहीं इनको नहीं पूछो या इनको कम समझो, तो ये वो पसंद नहीं करते थे। तो इसीलिए वो कौन सी वो पॉलिसी भी लेकर आए थे, सुलह कुल की। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि अकबर इंटरेक्ट करते थे जो डिफरेंट डिफरेंट फेथ के लोग हैं, जो ऐसे लोग जो अलग अलग धर्मों में मानते हैं, उनसे बात करते थे, उनसे इंटरेक्ट करते थे, ठीक है। और इस चीज़ से उन्हें समझ में आता था कि भाई क्या है जो इतना इंपॉर्टेंट है इन चीज़ों को समझना। तो जो भी रिचुअल्स वगैरह जो भी बनाए गए इनको नहीं होना चाहिए। ये जो जिस तरीके से इस डिवीजन बनाया था कि ये धर्म के लोग ऐसा करते हैं, ये कास्ट के लोग ऐसा करते हैं, तो दूसरे को कम समझते हैं, तो ये जो डिवीजन है ये नहीं होना चाहिए, सबको एक जैसा समझना चाहिए, इक्वल समझना चाहिए। तो this finally led Akbar to the idea of Sulh-i-Kul. इसीलिए वो यूनिवर्सल पीस का भाई आइडिया लेकर आए जिसमें सबको एक समान इज्जत मिलेगी, इक्वालिटी रहेगी। He inferred that the idea of tolerance was of utmost importance because it did not discriminate between people of different religions in his realm. उसका मतलब, उनका मतलब ये था कि क्या हुआ कि सबको एक जैसा ट्रीटमेंट मिले, सब एक दूसरे के प्रति समझे कि भाई इनका धर्म है तो इसकी रिस्पेक्ट करें, हमारा धर्म है तो भाई वो हमारी धर्म की रिस्पेक्ट करें, समझे, ऐसा ना हो कि भेदभाव फैलाए। तो इसी बेसिस पे, इसी उसको रखते हुए इन्होंने क्या लेकर आए थे, सुलह कुल की पॉलिसी बेसिकली लेकर आए थे। Instead, it focused on a system of ethics that is honesty, justice, peace. किस पर बेस्ड है भाई? इस पे ऑनेस्टी रहे, सब ईमानदार रहे, सबके साथ न्याय हो, इक्वालिटी रहे और पीस, शांति मेंटेन रहे, ठीक है, किसी टाइप की लड़ाई झगड़ा द्वेष ना हो। These were the virtues universally applicable. Finally, Akbar, with the help of Abu Fazl, formed a vision of governance around the idea of Sulh-i-Kul. इसीलिए with the help of Abu Fazl, Akbar ने क्या करा भाई, ये जो विजन है इन्होंने फॉर्म करा। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? मतलब उनका मतलब था यूनिवर्सल पीस हो, क्या हो उनका जो मतलब था कि किसी भी प्रकार का किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो, सब कुछ पीसफुली चले उनके रीन में, उनके शासन में, ठीक है। आया समझ में? आगे बढ़े, चलो। Why did the Mughals emphasize their Timurid and not their Mongol descent? भाई जो मुगल थे वो क्यों इतना जो तिमुरिड्स को पसंद करते थे कि भाई हाँ ठीक है हम उनके एंसेस्टर हैं, बट मंगोल डिसेंट को पसंद नहीं करते थे। उनको जो मंगोल कहलाना पसंद नहीं था कि भाई हाँ हमारे एंसेस्टर मदर के साइड के मंगोल है, ये पसंद नहीं था, बस उनको तिमुरिड पसंद था। ऐसा क्यों, देखते हैं। The Mughal rulers were descendants of two great lineage of rulers. From their mother side, they were descendants of Genghis Khan, Genghis Khan या चंगेज खान भी बोलते हैं, ruler of the Mongol tribes. From their father's side, they were the successors of Timur, the ruler of Iran, Iraq and modern day Turkey. दो इंपॉर्टेंट रूलर भैया, बहुत बड़े बढ़िया से दो रूलर के क्या थे ये, डिसेंडेंट थे, ठीक है। From their mother side, mother side की बात करें तो किसके थे भाई, चंगेज़ खां के साइड से थे, मंगोल ट्राइब से थे जो है ना, चंगेज़ खां के साइड से थे जो मंगोल ट्राइब के थे। और फादर साइड से किसके साइड से थे, तैमूर के साइड से, जो कहाँ का रूलर था? इराक, ईरान और मॉडर्न डे टर्की का। However, the Mughals did not like to be called Mongol because Mongol, especially Genghis Khan's memory, was associated with the massacre of innumerable people. वो इसीलिए इससे चिढ़ते थे कि भाई जो Mughals थे उनको मंगोल कहलाना इसलिए पसंद नहीं था कि उन्हें ऐसा लगता लगता था चंगेज़ खान से जुड़ा है ऑब्वियसली। और चंगेज़ खान किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल था? जो चंगेज़ खान था वही वो मार काट, बहुत ज़्यादा खून खराबे के लिए बहुत ज़्यादा फेमस था। तो वो वो पसंद नहीं करते थे कि हमें इनसे जोड़ा जाए, हम ऐसे नहीं हैं, हम ऐसे खून खराबा पसंद नहीं करते, इतना ज़्यादा बहुत ही खून की नदियाँ बहा देना ये हमें पसंद नहीं, तो ये उन्हें पसंद नहीं आता था। तो खुद को वो मंगोल से एसोसिएट करना पसंद नहीं करते थे। It was also linked with the Uzbeks, their Mongols competitors. और ये उससे भी लिंक्ड है, जैसे जो उज़्बेक्स है जो मंगोल के कॉम्पिटिटर है उनसे भी रिलेट करते हैं, तो इसीलिए भी इन्हें पसंद नहीं आता था। On the other hand, the Mughals were proud of their Timurid ancestry because Timur captured Delhi in 1398. हाँ, बट ये जो तिमुर थे कि भाई हमें लगता था कि तैमूर हमारे जो वंशज रहे हैं, मतलब जो पूर्वज रहे, तो उससे वो खुश होते थे। क्यों? क्योंकि तैमूर ने दिल्ली को कैप्चर करा था कब? 1398 में, तो इस चीज़ को प्राउड मानते थे। हमने ये भी देखा था ना चैप्टर में जब पढ़ रहे थे कि हर जो शासनकाल में जो जो आए मुगल के, तो हर कोई तैमूर के साथ अपनी पेंटिंग ज़रूर बनवाते थे, मतलब ऐसे पेंटिंग में उनके साथ खुद की पेंटिंग भी बनवाते थे। आया समझ में? कोई कन्फ्यूजन दिक्कत तो नहीं कि क्यों ये भाई मंगोल को एसोसिएट करना पसंद नहीं करते थे बट तैमूर को पसंद करते थे। ठीक है, आगे बढ़े, चलो। How important was the income from land revenue to the stability of the Mughal empire? भाई क्यों इतनी ज़रूरी थी जो लैंड रेवेन्यू से इनकम आती थी ताकि जो एम्पायर है वो स्टेबिलिटी से चले, मतलब आराम से चले, कोई दिक्कत ना आए। तो क्यों इतना ज़रूरी था, देखते हैं। Mughal Empire was dependent on land revenue. Without a revenue, nothing could be carried on. The king could not pay the salary to his soldiers, neither could he do any of the welfare work. The administrative expenditure was so vast that it could be met with the help of revenue. Hence, revenue was important to hold each of the subas under the empire. अभी कह रहे हैं कि मुगल एम्पायर के लिए Mughal empire was dependent on land revenue. भाई लैंड रेवेन्यू पे इसलिए डिपेंड होते थे क्योंकि अगर कोई रेवेन्यू नहीं आएगा, रेवेन्यू कहाँ से आएगा? रेवेन्यू लैंड से आता है। अगर भाई कुछ रेवेन्यू ही नहीं आएगा तो चीज़ों को कैरी करना, चलाते रहना मुश्किल हो जाएगा, चीज़ें नहीं चल पाएगी। The king could not pay the salary to his soldier. जो किंग है वो अपने सोल्जर्स को सैलरी पे नहीं कर पाएंगे। क्या नहीं कर पाएंगे? जो किंग है वो अपने सोल्जर्स को सैलरी पे नहीं कर पाएंगे, और जब सैलरी पे नहीं कर पाएंगे साथ में जो है तो फिर जब जो काम कर रहे हैं तो वो काम कैसे करेंगे? मतलब सैलरी नहीं होगी उनको देने को तो उनको काम पे मन कैसे लगेगा, वो कैसे कर पाएंगे? भाई नहीं करेंगे। ठीक है। Neither could he do any of the welfare work, ना कोई वो वेलफेयर का काम कर पाएंगे। तो मतलब भाई रेवेन्यू होना बहुत ज़रूरी, नहीं तो चीज़ें रुक जाएंगी। The administrative expenditure was so vast that it could be met with the help of revenue.
मतलब जो एडमिनिस्ट्रेटिव है, जो भाई प्रशासन चलाना है, जो प्रशासन का खर्चा इतना ज़्यादा था, इसके लिए भाई लैंड रेवेन्यू होना, मतलब जो रेवेन्यू होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। इसके बिना इसके खर्चे को भाई हम मेट नहीं कर सकते, मतलब नहीं खर्चों की भरपाई हो सकती थी, ठीक है। तो ये रेवेन्यू आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, नहीं तो एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन चलाना मुश्किल हो जाता था। इसीलिए जो रेवेन्यू था इम्पॉर्टेंट था, ताकि जो होल्ड कर रहे हैं ना हर सूबा से, तो हर जगह से जो भी रेवेन्यू आता था वो एम्पायर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। आया समझ में? कोई कन्फ्यूजन दिक्कत तो नहीं भाई? अगर रेवेन्यू नहीं आएगा तो मिलिट्री का खर्चा कैसे निकलेगा, एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा कैसे निकलेगा, ठीक है। साथ में जो वेलफेयर आप कर रहे हो वो भी नहीं कर पाओगे, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था लैंड से रेवेन्यू आना, ठीक है। स्टेबिलिटी नहीं रहेगी तो दिक्कत हो जाएगी, फ्लक्चुएट होगा तो कभी कम कभी ज़्यादा कभी कम कभी ज़्यादा करके हमेशा के लिए प्रॉब्लम बन जाएगी। इसलिए एक स्टेबल इनकम आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। आया समझ में? आगे बढ़े, चलो। Why was it important for the Mughals to recruit Mansabdars from diverse background and not just Turanis and Iranis? ऐसा क्यों था? जो Mughals ने मनसबदार अपॉइंट करे थे तो हमने देखे थे ना अलग अलग बैकग्राउंड के करे थे, जैसे इंडियन मुस्लिम्स थे, अफगान थे, मराठास, इस तरीके के। ऐसा क्यों था? ऐसा क्यों था कि कुछ तुरानीज और ईरानी से काम नहीं चला, जो अदर लोगों को भी इन्होंने अलग अलग धर्म के कास्ट के लोगों को भी रिक्रूट करा, ऐसा क्यों था? देखते हैं। With the expansion of Mughal Empire, the Mughals need bodies of personnel, hence they recruit Mansabdars from diverse background and not just Turanis and Iranis, but also Afghans, Rajputs, Marathas and other groups. It was important for the Mughal emperor to recruit, uh, recruit diverse bodies of people in order to make regional people comf- comfortable with them. ऐसा वो इसलिए भी कर रहे थे ताकि जो आसपास के लोग हैं, जो अलग अलग रीजन के लोग हैं, जैसे कोई अफगान का होगा उनका एरिया होगा, कोई राजपूत होंगे उनका एरिया होगा, मराठास होंगे, तो सबको इंक्लूड करके चलने में क्या था कि सबकी सहमति रहती, सब खुश रहते। अदरवाइज़ कोई अगेंस्ट होता है या डरा हुआ रहता है या सपोर्ट नहीं करता, तो उन्होंने सबको रिक्रूट करा। उन्होंने कहा कि सबको हम मुगल सर्विस में रखेंगे, ऐसा नहीं कि सिर्फ तुरानीज और ईरानीज को ही रखेंगे। तो with the expansion of With the expansion of Mughal Empire, the Mughals needs bodies of personnel, hence they recruit Mansabdars from diverse background and not just Turanis and Iranis, but also Afghans, Rajput, Marathas and other groups. इससे क्या होता? ऐसा इसलिए it was important for the Mughal Emperor to recruit diverse bodies of people in order to make regional people comfortable with them. मतलब जो रीजनल पीपल थे, जो अदर रीजन के पीपल थे, अदर एरिया के लोग थे, वो भी कंफर्टेबली इनके साथ काम कर पाए। आया समझ में? मतलब होगा ना कि अगर हमें ऐसा लगेगा अरे ये तो अपने ही लोगों को जो है इतने ही लोगों को अपॉइंट करते हैं, हमें नहीं करते, तो एक अगेंस्ट एक रहता है, एक थोड़ा सा फीलिंग वैसी रहती है गुस्से वाली या चिढ़ वाली, बट जब इंक्लूड करेंगे तो थोड़ा सा यूनिटी आएगा। आया समझ में? इसीलिए ये लोग चालाकी भी कह लीजिए या इनका एक ट्रिक स्ट्रैटेजी थी कि सबको साथ में लेके चलना है, सारे रिलीजन की रिस्पेक्ट कर दी। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? आगे बढ़े, चलो। Like the Mughal Empire, India today is also made up of many social and cultural units. Does this pose a challenge to national integration? जैसे हमने देखा कि मुगल एम्पायर क्या है भाई, उनमें अलग-अलग धर्म, अलग-अलग कास्ट के लोग इंक्लूडेड हैं। तो ऐसे ही इंडिया, जैसे हमारी इंडिया कैसी, वो भी डाइवर्स है। यहाँ आज भी इंडिया क्या सेक्युलर कंट्री तो है ही, बट फिर भी डाइवर्स तो है। तो जब इंडिया इतनी डाइवर्स है तो नेशनल इंटीग्रेशन मतलब नेशनल लेवल पे सब में जो एकता होगी तो उसमें इम्पैक्ट पड़ता होगा क्या, ये हमें बताना है। No, not at all. This does not pose any challenge to national integration. Unity in diversity is a special feature of India. क्यों? हमें इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि यूनिटी इन डाइवर्सिटी है हमारे इंडिया में। ये क्या है? हमारे इंडिया का फीचर है, हमारे इंडिया की खासियत है क्या? Unity in diversity is a special feature of India. ये स्पेशल फीचर है इंडिया का। Indians may belong to different regions, cultures, caste and creed, but this does not signify that they all are different people. हाँ, ये ज़रूर है कि इंडिया में अलग-अलग कास्ट के लोग हैं, अलग-अलग धर्म के लोग हैं, अलग-अलग जात पात के लोग हैं, अलग-अलग रीजन, कल्चरल बैकग्राउंड वाले लोग हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है, इससे ये नहीं होता कि सब लोग अलग-अलग हैं। हम इसको अलग नहीं मानते। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर यहाँ तो यूनिटी है डाइवर्सिटी में। They are all one and are proud of being Indians, मतलब they are all one man are proud of being Indians, मतलब they are all one and proud to being Indian, मतलब सबको प्राउड है बीइंग एन इंडियन, मतलब खुद को भारतीय खिलाने के लिए सबको इनको खुद पे प्राउड है। हमें है नहीं क्या? क्या आपको प्राउड नहीं? आप बताइए, मुझे भी प्राउड है, आपको भी प्राउड होगा, लगता होगा कि भाई अच्छा है, इतनी सारी वैरायटी जो हमें देखने को मिलती है, हमें अलग-अलग लैंग्वेज सुनने को मिलती है, अलग-अलग डिशेस देखने को मिलती है, है ना। फ्रेंड्स के यहाँ जाएंगे तो अलग, अगर वो अलग कास्ट का है तो उसके यहाँ कुछ अलग पता चलेगा, अरे इसके यहाँ तो ऐसा पहनते हैं, इसके यहाँ तो ये लैंग्वेज बोलते हैं, इसके यहाँ तो ये डिश बनती है, तो मज़ा आता है जान के, अच्छा लगता है, ठीक है। Our constitution does not discriminate us on the basis of caste, religion and sex. There is no official religion.
हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कोई डिस्क्रिमिनेशन करता ही नहीं है, वो तो सबको इक्वल समझता है, उसके लिए सब एक बराबर है, चाहे वो कोई से भी कलर का हो, कोई से भी कास्ट का हो, कोई से भी रिलीजन का हो, डजेंट मैटर। कॉन्स्टिट्यूशन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनके लिए सब क्या है, एक बराबर है। वो डिस्क्रिमिनेट नहीं करता कास्ट के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे या सेक्स के बेसिस पे। There is no official religion, इसीलिए यहाँ पे कोई ऑफिशियल रिलीजन भी नहीं है। हम ये नहीं करेंगे कि इंडिया इस धर्म की कंट्री है या इंडिया में यही धर्म है, हम कुछ नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि सेक्युलर है, कोई भी एक रिलीजन को इंडिया प्रमोट नहीं करता। आया समझ में? तो इसलिए कोई भी किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन यहाँ नहीं होता। ठीक है, आगे बढ़े, चलो। At times social conflicts erupts but they are sorted out in an amicable way. कभी-कभी भाई कुछ कुछ होते हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स अकर होते हैं, बढ़ते हैं, भाई ऐसा तो है नहीं कि हंड्रेड परसेंट सब अच्छा है, बट ये है कि तरीकों से उनको सॉल्व कर दिया जाता है। But they are sorted out in an amicable way, उनको सॉर्ट आउट कर दिया जाता है। Whenever there is in there is external threat, all Indians come together. जब भी ऐसा कुछ लगता है कि भाई बाहरी कोई शक्ति, बाहरी तरीके, बाहर से कुछ थ्रेट है, कुछ धमकी लग रहा है कि बाहर से कोई हम पे अटैक ना कर दे, हमें लग रहा है बाहर से कुछ, जैसे हम बोलते हैं टेररिस्ट अटैक, आतंकवादी हमले इस तरीके के, तब हम क्या करते हैं, तब हम सारे इंडियन क्या होते हैं, कम टुगेदर, मतलब साथ में आते हैं। The unity of India was seen during the freedom struggle. जो यूनिटी अगर हम बात करें इंडिया की, वो कहाँ देखने को मिलती है? ड्यूरिंग द फ्रीडम स्ट्रगल, आज़ादी की लड़ाई के time. During external aggression were it to be from Pakistan और चाइना, मतलब बाहर से कुछ भी ऐसा लग रहा है जैसे पाकिस्तान और चाइना का डर, तब हम सब क्या करेंगे, तब हम एकता दिखाते हैं। तो जैसे Mughals के टाइम में था ना कि हम बात करें कि यूनिवर्सिटी मतलब डाइवर्सिटी की, कि उस टाइम पे डिस्क्रिमिनेशन था, तो आज के टाइम पे ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन सबको इक्वल मानता है। हाँ, कभी-कभी प्रॉब्लम आती है, बट हम साथ में मिलकर उसको सॉर्ट आउट कर लेते हैं, तब हम दिखाते हैं कि भाई हम कितने एक हैं। ठीक है, आया समझ में? कोई कन्फ्यूजन दिक्कत तो नहीं? आगे बढ़े, चलो। Okay, question number 11. Peasants were vital for the economy of the Mughal Empire. Do you think that they are as important today? Has the gap in the income between the rich and the poor in India changed a great deal from the period of the Mughal? अब पीजेंट क्या थे? इंपॉर्टेंट थे। अच्छा, हमने देखा था ना कि Mughals के लिए इनकम के लिए एक बहुत बड़ा जरिया क्या था, जो इनकम उनकी किससे आती थी, जो पीजेंट प्रोड्यूस करते थे, यानी क्रॉप से, जिसको तोडरमल ने हमने देखा था सर्वे भी करते थे वो कि कौन सी क्रॉप में कितना टैक्स वगैरह होगा तो किसके थ्रू कितना रेवेन्यू जनरेट होगा, ये हमने देखा था। तो दैट मीन्स पीजेंट क्या थे, इंपॉर्टेंट थे। क्यों? क्योंकि भाई खेती बाड़ी का काम वही करते थे जिससे इनकी इनकम जनरेट होती थी। तो peasant were vital for the economy of the Mughal empire. Do you think that they are as important today? मतलब आपको लगता है कि आज भी वो ऐसे इंपॉर्टेंट है? मतलब जो इम्पोर्टेंस उस वक्त हम कह रहे हैं कि मुगल एम्पायर के टाइम पे इनकी इंपॉर्टेंस थी, तो क्या आज नहीं है? नहीं है कि है, ये आपको बताना है, ठीक है। Has the gap in the income between the rich and the poor in India changed a great deal from the period of the Mughals? मतलब जो इनकम थी, जो एक इनकम हो जाती ना रिच और पुअर के बीच में, in India change a great deal from the period of the Mughals. तो ये हमें आंसर करके बताना है, देखते हैं क्या हमारा आंसर है। Agriculture plays a vital role in Indian economy. Agriculture ये हमें पता है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इकोनॉमी में। एग्रीकल्चर आज भी हमारे कंट्री में ज़्यादा ही होता है, ठीक है। तो एग्रीकल्चर क्या करता है? Agriculture plays a vital role in Indian economy. Indian economy में एग्रीकल्चर क्या करता है? एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Peasant are important today as they were during the Mughal empire. Peasant तब भी इतने इंपॉर्टेंट थे, आज भी इतने इंपॉर्टेंट है जितना मुगल एम्पायर के टाइम पे थे। हम कह रहे हैं ना कि क्या आज भी इतने इंपॉर्टेंट है, ये पूछा हमसे, तो हाँ आज भी वो इतने ही इंपॉर्टेंट है जितने वो मुगल एम्पायर के टाइम पे थे। तो peasant are important today as were they during Mughal empire. They pay land revenue to the government which is used in various policies, grants, subsidies, project. वो क्या करते हैं? वो भाई लैंड रेवेन्यू पे करते हैं। क्या करते हैं? They pay land revenue to the government. Government को क्या करेंगे भाई? लैंड रेवेन्यू देते हैं, जो किस लिए काम आएगा? जो पॉलिसीज बनाने में काम आता है, ग्रांट्स के लिए काम आता है, सब्सिडीज़ के लिए काम आता है और प्रोजेक्ट्स के लिए काम आता है। During the Mughal rule all were virtually agriculturist. No other source of income was different from that of agriculture. अगर मुगल पीरियड की बात करें तो आज तो ऐसा कुछ नहीं कि सभी एग्रीकल्चर कर रहे हैं, है ना, सभी किसान हैं, कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहा है, कोई डॉक्टर है, इंजीनियर है, कोई किसान है। बट मुगल टाइम की बात करें तो ये कह रहे हैं कि no other source of income, मतलब और कोई सोर्स ऑफ इनकम थी नहीं, ये इतना ज़्यादा ज़रूरी था मतलब। तो during the Mughal rule all were virtually agriculturist, मतलब सब एग्रीकल्चरिस्ट ही थे और इसके अलावा कोई दूसरा सोर्स ऑफ इनकम था ही नहीं, इसी से इनकम जनरेट होती थी। ये हमने बहुत अच्छे से देखा था कि मेजर सोर्स ऑफ इनकम था Mughals के लिए। तो no other source of income was different from other than of language agriculture. So income gap between rich and poor was not so much as is today. हाँ, पर जो आज के टाइम पे जो एग्रीकल्चरिस्ट है, जो फार्मिंग कर रहा है, उसकी इनकम और जैसे कोई टीचर, कोई साइंटिस्ट, कोई सीए, इनकी इनकम के बीच में फ़र्क होगा। बट उस टाइम पे <coughs> ये डिफरेंस नहीं था। क्यों? क्योंकि कोई और अदर सोर्स ऑफ इनकम थी नहीं, सब क्या थे, एग्रीकल्चरिस्ट ही थे एक तरीके से। तो इसलिए उस वक्त पे इनकम में कोई गैप नहीं था। उस वक्त में रिच और पुअर की इनकम में कोई ऐसा गैप नहीं था जो आज हमें देखने को मिलता है। Now people find more income based jobs other than agriculture. क्यों? क्योंकि आजकल और भी कोई जॉब्स कर लेते हैं, ज़रूरी थोड़ी कि हर कोई, अगर मुझे मुझे कृषि नहीं आती, मुझे फार्मिंग नहीं आती, तो क्या मैं कुछ नहीं करूँ, मैं बैठी रहूँ? नहीं, मैं अदर जॉब कर सकती हूँ। उस ज़माने में पर ज़्यादातर एग्रीकल्चर ही होता था, तो रिच और पुअर के इनकम के बीच में से कुछ गैप नहीं होता था। बट अब आज है क्यों? क्योंकि अगर कोई किसान है तो ठीक, नहीं है तो कोई दूसरी जॉब कर पाता है। आया समझ में? तो बट एग्रीकल्चर आज भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना पहले हुआ करता था, ये हमें पता है। ठीक है, आया समझ में? कोई कंफ्यूजन, दिक्कत तो नहीं? क्लियर हुआ? चलो। Still, peasants are important today as more than 55% of the population of our country is agriculturist. आज भी स्टिल, आज भी जो है पीजेंट को क्या माना जाता है, इम्पॉर्टेंट माना जाता है। क्यों? क्योंकि भाई लगभग 55% से भी ज़्यादा जो पॉपुलेशन है कंट्री की वो एग्रीकल्चरिस्ट है, एग्रीकल्चर में बिजी है, एंगेज है। Agriculture and allied sectors like allied sectors like forestry and fisheries accounted for 13.7% of the GDP. अगर हम देखें हमारी कंट्री की जीडीपी कैसे इंक्लूड होती है, किन के थ्रू आती है, तो ये एग्रीकल्चर और अदर, अदर एलाइड सेक्टर जैसे फॉरेस्ट्री, फिशरीज, इन्हीं के थ्रू आती है। Thirteen percent of thirteen thirteen point seven percent G D P तो हमारी इन्हीं से आती है। तो हम क्या कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि भले ही रिच और पुअर में यहाँ पे आज के टाइम पे गैप होता हो सकता है, बट आज भी हमारे यहाँ क्या है, लगभग आधे से आधी पॉपुलेशन एग्रीकल्चरिस्ट ही है। हाँ, बट मुगल एम्पायर के टाइम पे लगभग सब यही करते थे, तो इनकम में फ़र्क नहीं होता था। आज फ़र्क है, क्यों? क्योंकि कोई एग्रीकल्चर कर रहा है तो कोई नहीं कर सकता, तो कोई दूसरी जॉब्स कर रहे हैं। ठीक है, आया समझ में? आगे बढ़े, चलो। The Mughal Empire left its impact on the different regions of the subcontinent in a variety of ways. Find out if it had any impact in the city, village or region in which you live. ये अपनी तरफ से करने वाला क्वेश्चन है। ये कह रहे हैं कि मुगल एम्पायर ने क्या करा है भाई, अपना इम्पैक्ट अलग-अलग रीजन और सब कॉन्टिनेंट में छोड़ा है। क्यों छोड़ा है? क्योंकि बहुत बड़ा एम्पायर था, बहुत फास्ट एम्पायर था। तो जितना वास्ट एम्पायर, दैट मीन्स क्या, उन्हें कहीं ना कहीं तो उनकी छाप छोड़ी हुई होगी। तो ऐसे ही बोल रहे हैं कि इसीलिए फाइंड आउट करें जहाँ आप रहते हैं, क्या वहाँ पे जिस विलेज में या टाउन में आप रहते हैं या रीजन में आप रहते हैं वहाँ पे कुछ है इसका, तो बताना है हमें अपने अकॉर्डिंग आंसर। देखते हैं, जैसे आंसर एक लिया हुआ है, दिल्ली का लिया हुआ है, तो ऐसे ही कहा है कि yes I live in Delhi, Delhi was the capital of the Mughal empire. भाई दिल्ली का एग्जाम्पल है, और दिल्ली क्या थी, दिल्ली कैपिटल थी किसकी, मुगल एम्पायर की थी ना। दिल्ली क्या थी, दिल्ली मुगल एम्पायर की कैपिटल थी कि नहीं थी? जी हाँ, दिल्ली मुगल एम्पायर की कैपिटल थी। The empire change the face of the city. Empire ने भाई सिटी का तो फेस ही चेंज कर दिया। हमने देखा ना काफ़ी चीज़ें कुछ बना, बनवाई है इन्होंने, बनाई गई है मुगल एम्पायर के through. We see the Red Fort, Chandni Chowk, Jama Masjid, Humayun's Tomb, the Mughal Garden etcetera in the city. अगर दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में हमें इनकी बनाई हुई बहुत सी चीज़ें मिलेगी। क्या क्या मिलेगी? जैसे हम देखेंगे रेड फोर्ट, लाल किला, इन्होंने ही बनवाया मुगल ने।
चांदनी चौक इन्होंने ही बनाया, जामा मस्जिद इन्हीं के थ्रू बनवाया गया है, हुमायूं टॉम्ब, मुगल गार्डन, ये सब किसके थ्रू बनाया है? ये मुगल एम्पायर के ड्यूरेशन में ही बना है, ठीक है। In the city, the city still looks like an ancient capital in old Delhi area. अगर पुरानी दिल्ली की तरफ जाओ तो अभी भी ऐसी लगती है जैसे मुगल का पीरियड है, मुगल का दौर है, अभी भी वैसे ही फील आता है, ठीक है। People still feel proud to have their home in such a capital city. लोगों को <coughs> प्राउड फील होता है कि भाई हम इस कैपिटल सिटी में भाई रहते हैं, रिसाइड करते हैं। People from all over the world come to see it. भाई अलग अलग दुनिया के अलग अलग लोगों से, मतलब जगह से लोग आते हैं देखने के लिए भाई ये किले को, है ना, रेड फोर्ट को, ये सबको अभी भी लोग देखने आते हैं। Delhi looks very colourful and significant with, with such historical background. Delhi कैसी लगती है? बहुत ही कलरफुल और एक इम्पॉर्टेंट जगह है। क्यों? क्योंकि इसमें इतना सिग्निफिकेंट, इतनी इम्पॉर्टेंट क्या है, बैकग्राउंड है, इतने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से। हमने देखा ना किसका एग्जाम्पल लिया, हमने दिल्ली का एग्जाम्पल लिया। और दिल्ली क्या थी? Mughals की कैपिटल थी। अब जहाँ कैपिटल होगी तो वहाँ तो वैसे ही जब दूसरी सिटीज़ में चीज़ें बनी हैं तो कैपिटल, जो राजा की कैपिटल होगी तो वहाँ तो वो डेवलपमेंट या कुछ ना कुछ तो किला वगैरह कुछ ना कुछ तो ऐसा बनवाएगा कि पता चले कि भैया उसके टाइम का बना हुआ है, जब उसका शासन था उसके टाइम का बना हुआ है। तो ऐसे ही हमने देखा मुगल का कहाँ का एग्जाम्पल लिया, दिल्ली का। ये अपने अकॉर्डिंग करने वाला आंसर है। आप दूसरी सिटी से हो, अगर आपको वहाँ पे मुगल का कुछ इन्फ्लुएंस पता चलता है तो आप उसके अकॉर्डिंग आंसर कर सकते हैं। ये मैंने दिल्ली का एग्जाम्पल लिया। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन, दिक्कत तो नहीं? चलो सो भाई इसी के साथ हमारे NCERT solutions and होते हैं। I hope इतने सारे वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस करके आपको मज़ा आया होगा, चीज़ें समझ में आई होगी। नेक्स्ट क्लास में हम क्या करेंगे भाई, नेक्स्ट क्लास में हम करने वाले हैं एमसीक्यूज, तो उसके लिए भी रेडी रहिएगा, प्रिपरेशन करके आइएगा। इसी के साथ ही वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो की लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जो कि हंड्रेड परसेंट फ्री आपको अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए भाई, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.